किसी की एक ट्वीट ट्विटर पर कितनी ज़्यादा ट्रेंडिंग कर सकती है और कितनी ज़्यादा खबरें बना सकती है, ये तमाम बातें हैं। मगर जब ट्वीट प्रधानमंत्री का हो, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का हो, और वो भी देश के नामी गिरामी बिजनेसमैन और शेयर निवेशक Rakesh Jhunjhunwala के साथ जब तस्वीरें नरेंद्र मोदी ने तारीफ के कसीदे के साथ जब डाली तो फिर सोशल साइडों पे चलने लगा, ट्रोल होने लगे। मगर ये बातें एक और जो देखने वाली है कि जिस प्रकार से वहाँ पर Rakesh Jhunjhunwala Rakesh Jhunjhunwala जो देश के 36 में अमीर शख्सियत में आते हैं और दुनिया में 511 में, मगर नरेंद्र मोदी ने वह तस्वीर डालने का मकसद क्या था? वैसे कई बिजनेसमैनों से जब कोई मिलते हैं, कोई भी राजनेता, तो तमाम तरह की बातें होती है, मगर जब से कह सकते हैं कि ये जो सरकार आई है 2014 के बाद से, तो तमाम जो मंत्री और नेता हैं वह बिजनेसमैनों से ना ही मिलने में झिझक करते हैं और ना ही उनके साथ तस्वीरें डालने में कोई झिझक करते हैं। वो बेहिचक कहते हैं कि अगर हम अपने देश के बिजनेसमैनों का अगर बढ़ावा नहीं देंगे, अगर उनके साथ तालमेल नहीं बनाएंगे, तो फिर अपने देश में कई चीज़ें, देश की विकास की गति में कई चीज़ें धीमी पड़ सकती है। ये बातें कई बार नितिन गडकरी के द्वारा भी कही गई है, जैसे शिव नाडर और तमाम मुकेश अंबानी, अडानी, ये तमाम जो चीज़ें चलते रहती है और सोशल साइडों पर जो ट्रोल होते रहती है सरकार, वो ये तस्वीर को लेकर काफ़ी ट्रोल हुई हुई है मोदी सरकार। और कह सकते हैं यहाँ तक कहा गया है, तमाम जो ट्वीट जो नीचे आया है उस पर यह कहा गया है कि नरेंद्र मोदी किसानों से मिलते हुए नजर नहीं आते हैं, मगर बिजनेसमैनों से मिलते हुए नजर आते हैं। एक ने Rakesh Jhunjhunwala के शर्ट के ऊपर कमेंट किया, कहा कि जिस प्रकार से शर्ट का जो स्ट्रक्चर लग रहा है उस पर इस्त्री किया जाना चाहिए, मगर Rakesh Jhunjhunwala जितनी सादगी से रहते हैं, शायद ये तमाम बातें नरेंद्र मोदी इसे पसंद करते हैं। और भी कई लोग राकेश झुनझुन Rakesh Jhunjhunwala को पसंद करते हैं अलग अलग कारणों से, जो उनकी बोलने की शैली है और जहां से उन्होंने बिजनेस की शुरुआत की है। वैसे तो स्टॉक एक्सचेंज में Rakesh Jhunjhunwala एक पूरी दुनिया के लिए एक ऐसे नाम हैं जिन्होंने एक इतनी कह सकते हैं कि वहां से काम शुरू किया था जहां से किसी ने सोचा। आज जो सेंसेक्स उनसठ हज़ार साठ हज़ार के करीब जो हम लोगों को दिख रहा है, एक ज़माने में सेंसेक्स जब डेढ़ सौ पर था, उसी वक्त से Rakesh Jhunjhunwala ने share market में पैसा लगाने की शुरुआत की और तमाम अपने बहुत बुद्धि बल विवेक के कारण वो आज इस देश के 36 में सबसे अमीर शख्सियत हैं और लगभग साढ़े पाँच बिलियन से ज़्यादा उनकी प्रॉपर्टी है। मैं उनका नेटवर्थ कह सकते हैं कि उनकी बिजनेस की और उनकी कंपनी की ये रुपए हैं। तो वहाँ से कई बार जब ट्रोलर ट्रोल करते हैं तो शायद जानते नहीं हैं। वैसे share market का HarshadMehta का नाम आता है शेयर बाज़ार में, जिस प्रकार से अनियमितता के कारण उन पर कार्रवाइयाँ हुई, ये अलग बात है कि अब उनका निधन हो चुका है, मगर HarshadMehta वहाँ पर बहुत बड़े नाम थे और ये उस समय के Rakesh Jhunjhunwala जो शेयर stock market मार्केट में पैसा लगाया करते थे। कहा जाता है कि पाँच हज़ार रुपये लेकर इन्होंने काम की शुरुआत की थी और इनके पिता इनकम टैक्स में कर्मचारी थे, तो वहीं से ये लत पकड़ी और पेशे से चार्टर्ड अकाउंटेंट हैं और उसी की पढ़ाई की है। फिर उसके बाद जिस प्रकार से मुंबई को उन्होंने कह सकते हैं कि शेयर बाजार में जिस प्रकार से उछाल और तेज़ी जो देखी गई, 1985 से लगभग 35 सालों से Rakesh Jhunjhunwala इस काम में लगे हुए हैं और नरेंद्र मोदी का ट्वीट करने के पीछे कई कारण हो सकते हैं। नरेंद्र मोदी भी यह चाहते हैं कि ट्रो, ट्रोलर्स को कुछ मटेरियल दे दिया जाए, तो ये तमाम बातें हुआ करते रहते हैं। मगर फिलहाल नरेंद्र मोदी को जिस प्रकार से ट्रोल किया गया, मगर Rakesh Jhunjhunwala वहां पर कई लोगों ने इनकी तारीफ भी करते हुए नजर आए। कहना था कि एक शख्स कहां से कहां तक पहुंच सकता है, यह उसके सबसे बड़े मजबूत उदाहरण हैं Rakesh Jhunjhunwala. वहीं उनके शर्ट के ऊपर जिस प्रकार से एक व्यक्ति ने कमेंट किया कि उस पर स्त्री होनी चाहिए, तो इससे पता चल सकता है कि उनकी सादगी कितनी है। और वहीं बिजनेसमैन एकदम आराम से बैठे हुए थे, एकदम शाही अंदाज में, और सामने नरेंद्र मोदी थे जो हाथ जोड़कर खड़े थे। इसको लेकर भी ट्रोलर्स ने ट्रोल किया है कि एक व्यापारी के सामने प्रधानमंत्री किस प्रकार से झुका हुआ है। मगर Rakesh Jhunjhunwala की शुरुआत से लेकर अब तक कहानी अगर जानेंगे और जिस प्रकार से नरेंद्र मोदी ने बातें की है कि तमाम शिक्षा को लेकर और तमाम देश को आगे लाने को लेकर के जो बातें की है वो महत्वपूर्ण है। यही कारण रहा कि Rakesh Jhunjhunwala के साथ उन्होंने ट्विटर को ट्वीट किया। मगर अब लोगों को भी यह सोचना होगा कि क्या बिजनेसमैन कोई अपराधी होता है, यह एक बड़ी बात है। अगर बिजनेसमैन को अपराधी की नज़र से देखेंगे तो फिर कई चीज़ें इस देश में नहीं होगी, रुक जाएगी और अलग-अलग देशों के बिजनेसमैन आएंगे और उन्हीं का प्रोडक्ट यहाँ पर सफल हो पाएगा और उन्हीं का कारोबार चल पाएगा। तो क्यों नहीं अपने देश में जो व्यापार करने वाले लोग हैं वह बढ़ें। मगर कई बार यह आरोप लगाया जाता है कि बिजनेसमैन और सरकार का, सरकारों का साठ-गांठ के बाद वो जिस प्रकार से अमीर बन जाते हैं, तो ऐसे तमाम बातें होते रहती है। मगर नितिन गडकरी जैसे मंत्री का कहना है, जो काफ़ी सक्रिय मंत्री माने गए हैं और काफ़ी सफल मंत्री माने जा रहे हैं, उन जैसे नेताओं और मंझे हुए नेताओं का कहना है कि अगर बिजनेसमैन को हम सम्मान नहीं करेंगे तो फिर कौन करेगा। इंदिरा गांधी और अंबानी, मुकेश अंबानी और अनिल अंबानी के पिता धीरू भाई अंबानी के साथ भी तस्वीरें वायरल हुई थी, उस पर भी तमाम कांग्रेस और बिजनेसमैनों के साठ-गांठ की बात हुई थी। ये बात भी सही है कि सरकारों का साठ-गांठ होता है, मगर अगर सरकार अगर बिजनेसमैनों को अगर प्रोत्साहित न करे तो फिर बहुत से काम गड़बड़ भी हो सकते हैं। यहाँ पर एक्सपोर्ट इंपोर्ट की जो खबरें हैं वो ज़्यादा खबरों पे और ज़्यादा कामों में विदेश के मतलब अलग-अलग देशों के बिजनेसमैन बढ़ सकते हैं। तो इसलिए ज़रूरी है कि अपने देश के बिजनेसमैनों का साथ दिया जाए और अपने देश के बिजनेसमैनों का बढ़ाया जाए। वहीं कई कई नोटिस को लेकर भी Rakesh Jhunjhunwala के ऊपर ट्रोल किया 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 गया है कि ये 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 जगह पर इनकी गलती थी और ये ये जगह पर ये बातें हैं। मगर फ़िलहाल ये बातें होती रहेगी। मगर फ़िलहाल अब इन इन तमाम बातों के लिए तो माफ़ी मांगने के लिए प्रेस कॉन्फ्रेंस और कोई ऐसा चीज़ नहीं करने वाले हैं, ना ही Rakesh Jhunjhunwala और ना ही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। किसी की व्यक्तिगत दोस्ती भी होती है और किसी की व्यक्तिगत अपना संबंध भी होता है, उस कारण से भी अगर कोई तस्वीरें डाले तो इसका मतलब यह नहीं है कि उसको ट्रोल करने लगें। और बिजनेसमैन को अपराधी समझने का एक माइंडसेट इस देश में चेंज करना होगा। ये महत्वपूर्ण बातें हैं। ये भी बातें हैं कि जो बड़े बिजनेसमैन हैं वह सरकार से मिलकर कई चीज़ों पर, अपनी संसाधनों पर इस देश में पकड़ बना लेते हैं और बहुत ज़्यादा वो अथाह पैसे भी बना लेते हैं। अंबानी और अडानी को लेकर भी यही बातें कही जाती है, मगर बातें हैं, बातें होती रहेगी और तमाम खबरें में मैं लाता रहूँगा। फिलहाल ये Rakesh Jhunjhunwala को लेकर था जिस पर नरेंद्र मोदी ने ट्वीट किया उनके तस्वीर के साथ और लोगों ने उसे देखा और कई बातें की। तमाम खबरों और मुद्दों में बने रहेंगे। मेरा नाम हुआ रविकांत। धन्यवाद।